दोस्तों, आज मैं आपसे 15 दिमागी paheliyan पूछूंगा और उनके जवाब भी बताऊंगा। तो चलिए शुरू करते हैं। पहेली नंबर एक, एक किले के दो ही द्वार, उनमें सैनिक लकड़ीदार, टकराए जब दीवारों से खत्म हो जाए उनका संसार। बताओ क्या? दोस्तों, इसका सही जवाब है माचिस और माचिस की तीली। पहेली नंबर दो, चार टांग की हूं मैं एक नारी, छलनी सम मेरे छेद, पीड़ित को आराम में देती, बतलाओ भैया यह भेद। दोस्तों, इसका सही जवाब है चारपाई। पहेली नंबर तीन, सबके ही घर ये जाए, तीन अक्षर का नाम बताए, शुरू के दो ज्यादा हो जाए, अंतिम दो से तारीख बन जाए, बताओ क्या? दोस्तों, इसका सही जवाब है अतिथि। पहेली नंबर चार, एक पुल की चौड़ाई केवल इतनी है कि एक ट्रक आ सकता है या एक ट्रक जा सकता है। अचानक दो ट्रक वाले आमने सामने आ जाते हैं, तो बताओ वे पुल कैसे पार करेंगे? दोस्तों, इसका सही जवाब है दो ट्रक वाले आ रहे हैं, ट्रक नहीं, वो आसानी से निकल जाएंगे। पहेली नंबर पाँच है, सींग है पर बकरी नहीं, काठी है पर घोड़ी नहीं, ब्रेक है पर कार नहीं, घंटी है पर किवाड़ नहीं, बताओ क्या? दोस्तों, इसका सही जवाब है साइकिल। पहेली नंबर छः, एक क्लासरूम में सभी टेबल येलो कलर की हैं। क्लास में सोनू, मोनू और रोहन बैठे हैं। सोनू के पास ग्रीन पेन, मोनू के पास रेड पेन और रोहन के पास ब्लू पेन है। थोड़ी देर बाद टीचर ने देखा कि उसकी नई टेबल पर किसी ने ग्रीन पेन चला दिया है। टीचर को बहुत गुस्सा आता है, लेकिन वो देखकर समझ जाता है कि पेन किसने चलाया है। क्या आप बता सकते हैं पेन किसने चलाया है? दोस्तों, इसका सही जवाब है टेबल पर पेन रोहन ने चलाया है, क्योंकि किसी येलो कलर की चीज़ पर ब्लू कलर चलाया जाता है तो वह ग्रीन कलर का दिखाई देता है। पहेली नंबर सात, मैं एक फल भी हूँ, मैं एक पक्षी भी हूँ और मैं एक व्यक्ति भी हूँ, बताओ मैं कौन हूँ?
दोस्तों इसका सही जवाब है कीवी। कीवी एक फल का भी नाम है, कीवी एक पक्षी का भी नाम है और कीवी न्यूजीलैंड के व्यक्तियों को भी कहा जाता है। पहेली नंबर आठ, जब कार लेफ्ट या राइट घूमती है तो वो कौन सा टायर है जो बिल्कुल भी नहीं घूमता? दोस्तों इसका सही जवाब है स्पेयर टायर। पहेली नंबर नौ, वो कौन है जो बैठे-बैठे ही चाल चलता है? दोस्तों इसका सही जवाब है शतरंज का खिलाड़ी। पहेली नंबर दस, एक लड़की के घर पर एक मेहमान आता है और वो उससे पूछता है कि तुम्हारे पिताजी कहाँ पर हैं? तो लड़की कहती है वो मिट्टी को मिट्टी में मिलाने गए हैं। तो मेहमान समझ जाता है और वो उनसे मिलने वहीं पर चला जाता है। तो क्या आप बता सकते हैं कि लड़की का पिताजी कहाँ पर गए थे? दोस्तों इसका सही जवाब है वो अंतिम संस्कार में गए थे। पहेली नंबर ग्यारह, एक खरगोश ने नदी में जाते समय नौ हाथियों को देखा। हर हाथी ने तीन बंदरों को नदी की ओर जाते देखा। प्रत्येक बंदर के प्रत्येक हाथ में एक तोता था। तो बताओ कितने जानवर नदी की तरफ जा रहे थे? दोस्तों इसका सही जवाब है दस जानवर। पहेली नंबर बारह, दो गज का मनीराम, दो गज की पूंछ, जिधर जाए मनीराम उधर जाए पूंछ। बताओ क्या? दोस्तों इसका सही जवाब है सुई में धागा। पहेली नंबर तेरह, ऐसी कौन सी तीन संख्याएं हैं जिन्हें आपस में जोड़ने पर या गुणा करने पर उत्तर सेम ही आता है? दोस्तों इसका सही जवाब है एक, दो और तीन, जिनको जोड़ने या गुणा करने पर उत्तर सेम ही आता है। पहेली नंबर चौदह, एक रस्सी को एक बार काटने पर उसके दो टुकड़े हो जाते हैं, तो बताओ रस्सी को चार बार काटने पर कितने टुकड़े होंगे?
दोस्तों, इसका सही जवाब है पांच टुकड़े। पहेली नंबर पंद्रह, एक लड़की अंधी, बहरी और गूंगी है। एक लड़का उसे बहुत प्यार करता है, तो बताइए लड़का लड़की को छुए बिना कैसे अपने प्यार का इजहार करेगा? दोस्तों, इसका जवाब आपको पहले से मालूम है तो हमें कमेंट्स में ज़रूर लिखें। दोस्तों, इसका सही जवाब है लड़का अपने प्यार का इजहार कर सकता है, क्योंकि लड़का अंधा, बहरा और गूंगा नहीं है। और इस पहेली में ये नहीं लिखा गया है कि लड़की को उसके प्यार के इजहार को समझना है। दोस्तों, वीडियो का कोई भी पार्ट अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें।